दोस्तों आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों हर कोई चाहता है कि उसकी समस्याएं दूर हो जाए उसकी समस्याओं का समाधान हो जाए लेकिन हर किसी के बसकी नहीं हो पाता या फिर कहें कि हर किसी के नसीब में नहीं होता कि जो वे चाहे उसको उस चीज की प्राप्ति हो जाए तो आज मैं आपको एक और वश्डि करणा ऐसा उपाय बटाओंगी, जिससे आप किसी को भी अपने वश्ड़ीं कर सकते हैं, अपनी मन आखिरका नाभी पर उंगली रखकर कौन करता है किसी का वश्यकरन तो चलिए आज मैं आपको बताती हूँ कि कैसे आप नाभी पर उंगली रखकर किसी का भी वश्यकरन कर सकते हैं और इस उपाय को करने से बहुत से लोगों को लाब भी हुआ है तो चलिए आप नोट जी हैं वह सिद्ध गुरुजी हैं जैसे हम आपको बताएंगे उसी हिसाब से अगर आप वह कारे करेंगे तो 100% आपकी मनोकामनाएं पूरी हो जाएंगी जी हां दोस्तों अपनी नाभी पर उंगली रखिए अपनी नाभी पर उंगली रखने के बार आपको एक मंतर पढ़न अपने बेड के उपर लेट जाएं उसके बाद अपनी उंगली को आप उस इंसान के चहरे को याद करें अपनी उंगली को ऐसे करें और अप उस इंसान को जिसको वश में करना चाहते हैं उसके चहरे को अपने मन में लाएं और इस उंगली को अपनी नाभी पर रखें अप को एक मंत्र बोलना है साथ बार मंत्र ध्यान से सुनिएगा ओम नमो कामेश्वरी वश्य ओम नमो कामेश्वरी वश्य करूं करूं यह आपको मंत्र बोलना है मंत्र में एक बार फिर से दोहरा देती हूं ओम नमो कामेश्वरी वश्य ओम नमो कामेश्वरी वश्य करूं करूं इस मंत्र का आपको जाप करना है और इस उंगली को अपनी नाभी पर रखना है जब आप मंत्र का जाप करना है हो अपनी नाभी पर उंगली रख लें और उस इंसान का ध्यान अपने मन में लगातार करते रहें जिसको आप पाना चाहते हैं इस मंत्र का जाप आपको सिर्फ साथ बार करना है और उसी इंसान का ध्यान करते रहना है जिसको आप वश में करना चाहते हैं तो जैसे ही आप यह उपाय करेंगे मात्र साथ घंटे के अंदर दावा करती हूँ मात, साथ घंटे के अंदर वह इंसान आपके बस में होगा ऐसा करते ही वह इंसान आपके वश में तो होगा ही साथ ही आपकी सारी बाते मानने लगेगा अगर आपके पास इस उपाय को करने में कोई समस्य आ रही हो या आप चाहते हो किस उपाई को किस तरीके से किया जाए पूर्ण रूप से जानना चाहते हो विस्तान पूर्वक जानना चाहते हो तो जो नमबर आपकी स्क्रीन पर दिखाये जा रहे हैं आप इन नमबर उपर हमारे गुरुजी से संपर कर सकते हैं क्योंकि हमारे गुरुजी जब तब करते हैं बहुत सारी सिद्धिया प्राप्त करते हैं और उसके बाद ये वशीकरन के सरल और सटी कुपाई आप तक पहुंचाते हैं तो आप ज़रूर इन नमबरों पर संपर करें, हमारे गुरुची से प्राप्त करें यह सेटी को पाए और मुझे दे आ गया जय माता दे